है महाकाल है महाकाल आप तो आप बोले प्रसंद हो गए कि लंकेश की ये दुर्द साजों हो गई है महाकाल मैं जानता हूँ कि तुम मुझे एन अब सगनों दोरा डराना चाहते हो क्योंकि मैं अपनी हार मान कर राम के चलों में छुप जाओ क्योंकि राम तुमारे आगे हर समय हाथ बाने सहता के लिए गिलगणाता रहता है इसलिए तुम मेरी अभेना करना चाहते हो और राम का साथ देना चाहते हो मैं जानता हूँ कि तुम मुझे मेरे आइंकर का दंग देना चाहते हो यह सक्तिया मुझे कोई दान में प्रदान नहीं हुई मेरी कटार तपच्या के अप्रक्ष में कर्म के विधान के अंसार तुम मुझे वह सक्तियां देने के लिए बिवस्ते जब भी कोई अपूर सक्तियां प्राप कर लेता है तो तुमारी माया ही उसे सक्ति के मत में पागर बना देती हैं वही वस्ता मेरी है सक्तियां भाई उन पर आइंकर किया और उस आइंकर को सहन नहीं कर सका धर्म को छोड़कर अधर्म के मार्क पर चला हूँ दूसरों पर अध्याचार भी किया है इसका दंद भी भोगना पुड़ेगा अनंतूराबर उस दंद को उसी कर्व के साथ भोगएगा जैस कर्व के साथ उसने और सक्तियों का भाउक किया है रावर्म मर जायगा तें तुं चुकेगा नहीं चुकना तुमैंने तुमारे सामने भी नहीं चीखा यह सभी का कहना सक्ते है और वह भगवान है तो मेरा पद करने में जितनी ख्याती उसकी होगी उतनी ख्याती तीनों लोकों में तीनों कालों में देखद गांतर तक रावड की होगी जहां राम का नाम लिया जाएगा वहां रावड का नाम भी लिया जाएगा रावड मरकर भी अमर रहेगा लेकिन जुकेगा किसी के सामदे नहीं आज देखूंगा रावण का आखों से निकलती रिज्वाला को वो राम के स्थ्रकार सहन करता है किसी को भी तत्री पर छुपले मात्र की जगे नहीं दूँगा त्राहे त्राहे मचा दूँगा रावण की हजार सेना पर भारी है फिर आकर तुमारे दर्शन करूँगा और ये शित करूँगा कि आज भी रावण का वही पराकरम है जो इससे पूर्व था जा महकोल जा भोले ना आज राम को बचा सको तो बचानो मेरे चंगुल से